इस वीडियो में हम मीट्रिक प्रणाली में वजन के मात्रक जानेंगे। अब यहां पर मैं बात कर रहा हूं वजन की, लेकिन दरअसल तकनीकी रूप से हम जिसके मात्रक यहां देखेंगे वो दरअसल है भार। अब वजन और भार में तकनीकी रूप से भौतिकी में बड़ा अंतर है, लेकिन रोजमर्रा के जीवन में हम वजन और भार का उपयोग एक दूसरे के बदले कर लेते हैं। तो इस वीडियो में जब मैं वजन का प्रयोग करूंगा तो दरअसल मैं रोजमर्रा के जीवन में उपयोग होने वाले शब्द का प्रयोग कर रहा हूं, और जो भार होता है वो तकनीकी रूप से अलग चीज होती है जो तुम अगली कक्षाओं में जाकर सीखोगे। तो फिलहाल के लिए हम आगे बढ़ते हैं। तो जब हम किसी हल्की चीज के बारे में बात करते हैं तो उसका वजन हम लेते हैं ग्राम में। अब अगर मैं बात करूं एक ग्राम की, तो एक जो छोटी सी पेपर की क्लिप होती है उसका वजन अंदाजन एक ग्राम होता है। ये काफी हल्की होती है। या फिर मैं कहूं कि एक नोट, इसका वजन भी काफी हल्का होता है, ये एक ग्राम के आसपास होता है। और अगर हमें कुछ भारी चीजों के बारे में बात करनी है तो हमें अगले मात्रक के पास जाना होगा जो है किलोग्राम। तो अब एक किलोग्राम क्या होता है? तो जब हम एक ग्राम को गुणा करें हजार से, यानी कि हम बात कर रहे हैं यहां पे हजार ग्राम की, तो हजार ग्राम बराबर होते हैं एक किलोग्राम के। और अगर एक किलोग्राम का अंदाजा मैं तुम्हें दूं तो जो पानी की एक लीटर की बोतल होती है उसका वजन, यानी कि एक लीटर पानी का वजन बराबर होता है एक किलोग्राम के। अगर हम इंसानों की बात करें तो एक बड़े वयस्क का वजन सत्तर किलोग्राम के आसपास होता है और एक स्कूटर का वजन कुछ डेढ़ सौ किलोग्राम के आसपास होता है। अब अगर हम एकदम हल्की चीजों की बात करें तो ग्राम को अगर हम विभाजित कर दें हजार भागों में, तो ग्राम को जब हम हजार भागों में विभाजित करेंगे तो हमें मिलता है एक मिलीग्राम। तो एक मिलीग्राम बराबर होता है एक बटा हजार ग्राम के। एक मिलीग्राम बहुत ही छोटी, बहुत ही कम मात्रा होती है। तो मैं यहां लिखता हूं कि जो एक मिलीग्राम है वो बराबर होता है एक बटा हजार ग्राम के, और जो एक किलोग्राम है वो बराबर होता है एक हजार ग्राम के।